हाई फ्रेंड्स नमस्ते मेरा नाम है लक्ष्मी एंड वेलकम टो लकीज ब्यूटी एंड क्रियेशन्स आज हम देखेंगे निटिंग में बेसिक स्टिचिस देख रहे हैं अब तो उसमें लास्ट वुडिय में मैंने निट स्टिचिया सिधा फंदा कैसे डालना है और फंदे कैसे डलते हैं सिधा सिलाई कैसा करता है वह मैंने बदाया था आपको सिधी सिलाई में हम इस तरह से निडल को डालेंगे अब हम देखने वाले हैं पर्ल स्टिच पर्ल स्टिच या उल्टी सिलाई जो हम बोलते हैं उल्टी सिलाई या पर्ल स्टिच वह कैसे करेंगे सिधी इस तरह से हम नीडल को इंसर्ट करते हैं फर्स्ट लूप में लेकिन पर्ल स्टिच में रिवर्स करना है इस तरह से हमेशा ओन आगे रहता है पर्ल स्टिच में आइंड यह फंदे अगर मैं राइट हैंड निटिंग करती हूं तो मेरा जो फंदे डले हुँ में रहते हुँ वो नीडल left hand में रहता है और खाली नीडल right hand में रहता है और हम यहां से जो first हमारा loop है इस तरह से नीडल को आगे लेके आएंगे और यह जो tail हम छोड़ देंगे और जो working yarn हमार working wool है हम जो यह वाला नीडलम ने insert किया था इनको इस तरह से आगे से पीछे लेकर wrap करेंगे दिख लीजे यह हम इस तरह है पिर एक बार दिखा लेती हूं कि इस तरह से हम reverse लेंगे जो हमारा उन आगे है इस उन को राप करेंगे पिछे से आगे और इस जो लूप create हुआ है इस नीडल के ऊपर इस लूप के समेथ हम बहार निकालेंगे और जो इस नीडल पर जो परस्ट स्टिच है उसको हम बहार निकालेंगे एक ही स्टिच को हम बहार निकाल देंगे यह हो गया हमारा first पर्ल स्टिच पर्ल स्टिच में हमें यह जो चोटा सा बंप है आगे नजर आना शुरू हो जाएंगे अब हम उसी तरह continue करेंगे कि रिवर्स हमने नीडल में डाला और इसको ओवरलैप किया और इस लूप के समेथ हमें हमने उनको बहार निकाला और जो यह स्टिच हमारे कंप्लीट हो गया यह एक स्टिच हम बाहर निकाल देंगे तो यह यह जो फिंगर है हमेशा आप इसके उपर होल्ड करिए ताकि यह नेक्स्ट निकाल ना जाए तो इसलिए आप वह ध्यान रखिएगा मैं बिगिनर्स के लिए बोल रही हूँ अगें राप निकाल दीजिए हलके से मैं दिखा रही हूँ ताकि आपको कंफूजन ना हो कि फिर राप कर दीजिए एक ही आपको ध्यान से निकालना है ताकि यह ड्रॉप न हो जाए नेक्स्ट स्टिचेश आपको यह बंप जो यह हमारा फर्स्ट का जो लाइन नजर आ रहे आपको यह फंदे डाले हुए थे यह जो नेक्स्ट हमारे पॉर्ल स्टिचेश में तो यह पॉर्ल स्टिच है कि नआ दो कि यप पॉर्ल स्टिच में हमारे राइट साइड में यह चल रहा है क्योंकि हमें फ्रंट जो हमारा वरक का फ्रंट चाहिए वह पॉर्ल स्टिच का चाहिए तो हमें राइट साइड में ये पर्ल स्टिच का रहना चाहिए तो राइट साइड से हमें ये पर्ल स्टिच कर रहे हैं कि यह हम एंड पर आ गए है के लास्टिच अमारा पर्ल स्टिच का कंटिनुऊ ہو गया है आप देख सकते हो ये बंप्स जो नजन स्टिच हो गए हमारा एक राइट साइड का स्टिच हम ये जो नीडर अढ लेफ्ट एंड मे लेंगे और येखाली वाला राइट हैंड में लेंगे, अब हमें फ्रंट साइड में पर्ल ही स्टिच, जो ये बंप्स नजर आ रहे हैं, वो हमें राइट साइड, जो पर्ल स्टिच हमें, राइट साइड या फ्रंट हमारे पैटन का फ्रंट साइड ही चाहिए, तो रांग साइड हमेशा इसका निट च आएंगे तो राइट सेड पर हमें बंस या पर्ल स्टिच का पाटर्न बनते जाएगा अब हम रॉंग सैड में नीट करते जा रहे हैं नीट स्टिच या सीधी सी लाई अब आप देख सकते हो यहां पर हमें ये बंस सेकेंड लाइन का भी बंफ हमें स्टार्ट हो गया है यह मारा फ्रेंड साइड में यह बाकसेड है तो यह हमें राइट सेड से में पर्ल स्टिच की था रॉंग सेड़ पर वह निट स्टिच हो जाएगा आइ थिंक आपको क्लियर हो गया है यह पूरा लाइन हम निट स्टिच करेंगे रांग साइड वाला अगर आप राइट रांग कन्फूजन होने लगे तो फर्स्ट अगर स्टार्टिंग में आप राइट साइड में आप एक पिन भी लगा सकते हो क्योंकि बहुत सारे मेंने बिगनर्स जो सीख रहे हैं वही कन्फूजन हो जाता है या एक एक स्टिच रहते हैं पैटर्न में कौन सा सीधा कौन सा उल्टा जा रहा है एक एक बार वह कन्फूज कर जाते हैं यह तो अगर आपको क्लैरिफाई क्लियर चाहिए तो कर सकते हो और हम आगेन यह लेफ्ट हैंड में लेगे खाली वाला नीडल राइट हैंड में अगर हम अगेन हमारे राइट साइड पे हैं राइट फ्रन्ट पार्ट पे हैं तो यहां पर अगेन हमारा पर्ल स्टिच कंटेनू होगा यह हमें एंड तक continue करना है इसी तरह हम यह लाइन फिनिश करेंगे यह हमारे कुछ लाइन्स पूरे हो गए है अब आप देख सकते हो यह वाला पर्ल स्टिच यह है पर्ल स्टिच जो यह आपको यह स्मॉल स्मॉल बंप्स नजर आएंगे यह सभी पर्ल स्टिच है कि एकि तरफ पर 裝 हमने डाला है तो यह towel को around साइड है या सीदीसाइड हमारे परल श्टिच आए तो यह परल श्टिच है बंब साइड यहां पर सीदीसाइड पर्ल किया तो हमें इसी तरफ पर्ल्ट साइड जाये तो उल्टी तरफ ऑगर रौं शेड़ पर हमें reverse करना है और राइट सैड मेंड़ करते हैं और रांग सेड में purl करते हैं नेट पस्टि के सलिटेस बेसिक स्टिचेस हैं हमारे बुनाई के इसी के अधर पर सारे स्टिची से या पैटर्न्स हमारे बनते जाते हैं यह आपने प्र Nicki अच्छे से किया तो अवह तो यह आप कुछ स्वाचे सब बना के प्रैक्टिस कीजिए स्टार्टिंग हो तो आप ठोड़ा सा मोटा वन लेने से आपको बनाने भी आसान लगेगी और सेखने में भी क्लियरीटि मिलेगा और लाइन की जो गिंती वगेरा वो स्वाचेस कितने कैसे यह करना है आपको आस तरफे कि वी आपको नजर आ रहे हैं वह एक एक लाइन काउंट होता है देखिए कि कितने क्लियर अगर आप aktion use करते हैं तो е-graphirm को clear से समझ में आने लगेगा कि assess कैसे चड़ते हैं तो यह पर स्टीच हमने देखा आज पर-स्टीच का सिंबॉल देखेंगें आम अगर आप कुछ चार्ट या या अब स्टीच देख रहे होंगे तोपल भीस का क्या सिंबॉल होता है अब देख WikN अपको एक sleeping line मिलेगा यह पर्ल स्टिच का सिमबॉल है फी लिखा होगा यह उल्टी सिलाई हम नॉर्मल जो बात करते हैं इसको बोलते हैं अपने-पने साथ से लैंगवेश के वाइस बोलते हैं कि निटिंग उनके तरीके हैं तो नॉर्मल निका जाता है इसको उल्टी करते जाएंगे अगर सीधी साइड पर्ल चाहिए तो पर्ल स्टिच का पैटर नहीं चाहिए तो रॉंग साइड टर्न होने के बाद निट स्टिच हो जाएगा उसी तरह अब हम निट स्टिच का सिम्बॉल होता है यह निट के लिए हम एक स्टैंडिंग ये यूज़ करते हैं के लिखा रहता है यह सीधी सीलाई बोलते हैं इसको और राइट साइड फे हम हम इसको निट स्टिच की तरह सीधी सी लाए करते जाएंगे वह हमें सीधे बुनाया फ्रंट साइड के पैटन के फ्रंट सैड में पैटन मतलब यह जो बैक सटमी डिजाइन हमें परंट में चाहिए तो वह सबीर नंग रोज में हमें पर्ल स्टिच करना पड़ेगा तब फ् प्लस एक बॉक्स में अगर आपको प्लस मार्क नजर आये तो वह एक्स्ट्रा एज जो लिखा होगा वह एक्स्ट्रा स्टिच होता है डिजाइन के अलावा डिजाइन के बेसिक स्टिच के अलाव हो यह बेसिक पैटर्न का अब्रिवेशन से शायद आपको यह वीडियो यूस्फुल हो बसंद हो अगर आपको यह वीडियो लगे या कुछ सीख पाए तो आप जरूर मेरे चैनल को लाइक कीजिए कमेंट कीजिए सब्सक्राइब करना ना भूलियेगा फ्रेंड एंड हिट दे बल बेटन तो नौटिफा निव वीडियो एंड थैंक्स फर वाचिंग टेकर एंड बाई